हेलो सलाम नमस्ते सत श्री अकाल दोस्तों। एंड गाइज, आज सुबह जब मैंने लैपटॉप ऑन किया और मैं अपना vmware start कर रहा था लाइक this कि मेरे पास vmware workstation pro है और प्लेयर भी है, तो जैसे ही मैं इसे ओपन कर रहा था तो मेरे पास ये एरर आने लगी, VMware Workstation Pro can't run on Windows. ये एरर कल तक नहीं आ रही थी, कल रात तक बिल्कुल सही चल रहा था सब कुछ, बट अभी सुबह ये एरर मुझे आ रही थी और फिर मैंने इस एरर को सॉल्व करने की कोशिश करी। आप जब चेक फॉर अपडेट्स पे जाओगे तो ये क्या करेगा, माइक्रोसॉफ्ट से रिडायरेक्ट करके आपको vmware की वेबसाइट पे लाएगा और उसके बाद आपको ये अपडेटेड वर्जन डाउनलोड के बोलेगा, बट इससे कोई फ़ायदा आपको नहीं होने वाला है मेरे अकॉर्डिंग। एंड आपका अगर लेटेस्ट वर्जन भी है फिर भी आपको ये एरर आ सकती है। जैसे ही आप vmware open करना चाहेंगे तो यहाँ मैसेज आएगा VMware Workstation Pro can't run on Windows, check for an updated version. तो इसको कैसे सॉल्व करना है मैं आपको बहुत ही क्विक एक सॉल्यूशन देता हूँ। बहुत ही ईजी सॉल्यूशन है, आपको अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है, vmware uninstall करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली आपको गूगल पे जाना है और सर्च करना है विंडोज़ ADK, ठीक है। विंडोज़ ADK search करके आपको पहला जो लिंक आएगा उस पर जाना है। और ये बेसिकली क्या है, विंडोज़ का असेसमेंट एंड डेवलपमेंट जो डिप्लॉयमेंट किट होता है वही है। जैसे कि एंड्रॉयड SDK होता है वैसे ही विंडोज़ ADK है। इसमें जब आप नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको जो सबसे पहला ऑप्शन है download the Windows ADK for Windows 10 version 1903। अब आपका जो मशीन है वो ऑब्वियसली 1903 ही होगा। ये चेक करने के लिए आपको सिंपली विंडोज़ R press करना होता है यहाँ पे, और विनवर, यहाँ पे विंडोज़ R आप जैसे ही प्रेस करेंगे, यहाँ पे ये रहा विंडोज़ R, और विनवर सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको विंडोज़ का वर्जन शो हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं वर्जन 1903। तो आपको सबसे पहला ऑप्शन इस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है ADK का सेटअप। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे KB में फाइल होगी ये रही ADK setup. इसको आपको डाउनलोड करना है और उसको सेटअप को स्टार्ट कर देना है, रन कर देना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे सेटअप को रन करता हूँ। उसके बाद क्या करना है आप देखिएगा ध्यान से, आपको बहुत ही सिंपल मतलब स्टेप्स कुछ करना है। यहाँ पे ये इंस्टॉलेशन का पाथ पूछ रहा है, चलिए ठीक है, इंस्टॉलेशन का पाथ वही रहेगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। यहाँ पे मैं नो कर देता हूँ, फिलहाल मुझे कोई डेटा सेंड नहीं करना है फिलहाल माइक्रोसॉफ्ट को। यहाँ पे आपको अग्री करना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ टिक मार्क करने के ऑप्शंस मिलेंगे। तो आपको जो पहला टिक मार्क है एप्लीकेशन कंपैटिबिलिटी टूल्स, इस पे ज़रूर टिक मार्क करना है। ये टिक मार्क करके उसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है, ठीक है। यानी कि 1 2 3 4 5 7th और 9th ये टिक मार्क करके और आपको इंस्टॉल कर देना है। इंस्टॉल करने के बाद ये सारे कंपोनेंट्स को इंस्टॉल करेगा जो भी फीचर्स आपने वहाँ पे सिलेक्ट किए होंगे, और इंस्टॉल करने के बाद आपको आगे का प्रोसीजर करना है। तो फिलहाल मैं वेट करते हैं इसके इंस्टॉल होने तक, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। सो यहाँ पे गाइस विंडोज़ ADK हमारा इंस्टॉल हो चुका है। उसके बाद आपको सिंपली इसको क्लोज कर देना है, ठीक है। ये क्लोज कर दिया। उसके बाद आपको विंडोज़ टैब पे क्लिक करना है और यहाँ सर्च करना है कंपैटिबिलिटी एडमिनिस्ट्रेटर, ये ऑप्शंस आपको अब दिखने लगेंगे। कॉम्पैटिबिलिटी एडमिनिस्ट्रेटर का एक ऑप्शन आएगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है और यस पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ हम आ गए। फिलहाल अभी आप ध्यान दीजिए कि अभी भी हम जब vmware को स्टार्ट करेंगे तो हमारे पास सेम ये एरर आएगा, तो हमें इसे डिसमिस करना है, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद हमें चलना है एप्लीकेशंस में। एप्लीकेशंस में आने के बाद आपको आना है vmware workstation Pro, आपको सर्च करना है, ठीक है। फिलहाल मैं एप्लीकेशन टैब को यहाँ पे मैक्सिमाइज कर देता हूँ, यहाँ पे यानी इसको एक्सपेंड कर देता हूँ, और सबसे नीचे हम we section में आके vmware Pro search करेंगे, ठीक है। तो यहाँ ऊपर चलते हैं, यहाँ पे V आ गया हमारा vmware workstation Pro, ये रहा हमारा vmware workstation Pro। अब यहाँ आने के बाद आपको राइट पैनल में आपको दो एंट्रीज दिखेंगी, VMware player.exe और VMware.exe। इन दोनों में यहाँ पे लिखा हुआ है हार्ड ब्लॉक, ऐप हेल्प में हार्ड ब्लॉक लिखा हुआ है। आपको दोनों एंट्रीज को डिसेबल करनी है। यहाँ पे डिसेबल एंट्री पहला हमारा डिसेबल हो चुका और दूसरा डिसेबल एंट्री। बस इतना सिंपल सा काम करना है और उसके बाद आपको इसको क्लोज कर देना है। अब हम वापस से vmware start करके देखते हैं vmware workstation Pro क्या होता है हमारे साथ। तो vmware workstation Pro यहाँ पे है, I think start हो जाना चाहिए, और ये रहा टाड़ा, यहाँ पे vmware Pro start हो चुका है और हमारा vmware perfectly work कर रहा है विदाउट इसको अनइंस्टॉल या फिर अपडेट किए हुए। सो गाइज I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा और आपकी vmware की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, नीचे कमेंट में अपना सवाल या सुझाव दे दीजिए, और मैं मिलता हूँ कुछ ऐसे ही वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।